So hi guys, Adarsh here. कई बच्चों ने भी यार jee mains की एग्जामिनेशन दे दी है, कई ने class 12 की एग्जामिनेशन दी है और उसकी रिजल्ट भी आ चुकी है, और कई बच्चों की रिजल्ट आगे आने वाले दिनों में आने वाली है। आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ कॉलेजेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एक लिस्ट ऑफ कॉलेजेस मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। जो भी बच्चों की class 12 में अच्छी परफॉर्मेंस हुई है या फिर jee mains में उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हो पाई है, तो on the basis of class 12 marks and on the basis of JEE Mains low score कौन से बेस्ट कॉलेजेस आप लोगों के लिए हो सकते हैं, उसकी एक हम लोगों ने लिस्ट बनाई है। जैसे ही आप लोगों की jee mains एग्जामिनेशन खत्म हो जाएगी यार, उसके बाद हम लोग एक टॉप प्राइवेट कॉलेज के अलग से लिस्ट हम लोग बनाएंगे, ठीक है। तो ये दोनों ही लिस्ट सेपरेट होने वाली है और अलग अलग होने वाली है। और जितने भी कॉलेजेस मैं आप लोगों को बता रहा हूँ उनके एडमिशन की जो लिंक है वो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप लोग उसे अप्लाई कर सकें, है ना। और कुछ कॉलेजेस की एप्लीकेशन फॉर्म एंड होने वाली है, तो मेरा आपको बस यही कहना होगा कि एटलीस्ट 4-5 फॉर्म को आप भर के रखें ताकि at the time of admission आपके पास वेराइटी ऑफ कॉलेजेस हो और जिसमें से आप लोग जिस भी कॉलेज में चाहें उस कॉलेज में आप एडमिशन ले सकें, ठीक है। तो लिस्ट की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला नंबर पे हमारा जो कॉलेज आता है वो है हमारा थापड़ इंस्टीट्यूट, जो कि पटियाला में है हमारा, पंजाब में। अगर मैं इसकी ESTD की बात करूं तो वो है हमारी 1956। इसमें आपका एडमिशन jee mains के बेसिस पे भी होता है, इस पे आप लोगों का एडमिशन class 12 के बेसिस पे भी होता है, ठीक है। और जो भी मैं आप लोगों को बता रहा हूं इसका PDF की लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, ठीक है। उस PDF के लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को एक अप्लाई का ऑप्शन आएगा, वहां से भी अगर आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। कि अगर मैं NIRF ranking की बात करूं तो 23 है। मीडियन सैलरी की बात करूं तो वो है 8 लाख पर एनम और हाईएस्ट सैलरी की बात करूं तो वो है हमारा 43 लाख पर एनम, ठीक है। उसके बाद हमारा जो सेकंड नंबर पे कॉलेज आता है वो है हमारा JIIT Noida, JP institute, जो कि नोएडा में है हमारा। ESTD की बात करूं तो वो है हमारा 2001। NIRF ranking की बात करूं तो वो है हमारा 94। Median salary is 5 lakh per annum and the highest salary is 44 lakh per annum, ठीक है। अब इसमें भी जो एडमिशंस होती है यार, कुछ सीटों पे class 12 के बेसिस पे भी होती है, तो आप लोग इसकी वेबसाइट पे जाके चेक जरूर से जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तीसरा नंबर जो हम लोगों का कॉलेज आता है वो है हमारा SSNC TNEA counselling से ये बेसिकली आप लोगों को मिलता है। तो बाकी सारे बच्चों के लिए शायद दिक्कत हो सकती है इसमें एडमिशन के लिए, लेकिन खास करके वैसे बच्चे जो कि तमिलनाडु वगैरह रीजन से है तो उनके लिए इस कॉलेज में एडमिशन लेना स्लाइटली ईजी होता है। TNEA counselling से ये आप लोगों को मिलती है। ESTD is 1996, NIRF ranking is 45, median salary is 4.4 lakh per annum and the highest salary is 64 lakh per annum. उसके बाद हमारा आता है PSG college of technology. ये भी आप लोगों को TNEA counselling से मिलता है, इसलिए इसके बारे में जो डिटेल्स है मैंने सामने आप लोगों को लिख दिया है और बाकी चीजें आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है वो है हमारा upes Dehradun. अगर मैं किसी कॉलेज की बात करूं जो कि प्राइवेट कॉलेज में लगातार इंप्रूवमेंट कर रहा है तो उसमें से एक नाम आपका upes Dehradun का भी आएगा। अब इसकी जो एग्जामिनेशन है यार वो आप लोगों की मेरे ख्याल में 2-3 दिनों में आप लोगों की एक एग्जामिनेशन होने वाली है। तो इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके अप्लाई कर लीजिएगा फॉर्म को और इसकी एग्जामिनेशन दे दीजिएगा, उसी के हिसाब से आप लोगों को स्कॉलरशिप मिलती है, ठीक है। तो जितना अच्छा आपका स्कोर होगा उतना अच्छा आप लोगों को स्कॉलरशिप मिलेगी। अगर मैं इसकी NIRF ranking की बात करूं तो वो है हमारा 91। अगर इसकी आप प्रीवियस ईयर की NIRF ranking देखेंगे तो वो 150 के करीब थी और इस साल 91, तो काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है कॉलेज में। Median salary is 4.5 lakh per annum and the highest salary is 50 lakh per annum, ठीक है।
लिंक इसका डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को मिल जाएगा। इसके बाद लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज जो आता है वो Lpu Punjab. अब इस कॉलेज को लेकर बहुत सारे बच्चों के दिमाग में निगेटिव वाइब्स वो क्रिएट हो रखी है, लेकिन अगर मैं Placement की बात करूं तो इस कॉलेज की Placement बहुत ही डिसेंट है। अगर मैं इसकी ESTD की बात करूं तो 2005 मतलब 17 साल हो गए हैं कॉलेज को, और NIRF ranking is 66, मतलब लगातार अगर आप 5 सालों में देखेंगे तो इसकी NIRF ranking में चढ़ाव आया है। इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और कोड अगर आप यूज़ करेंगे ना उसके नीचे मैं आप लोगों को एक कोड भी दे दूंगा। अगर आप कोड को यूज़ करेंगे तो वहां पर आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा, बहुत ही कम रुपए में आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म भर जाएगा। अब इसमें एप्लीकेशन फॉर्म भरने में अगर आप जितना भी लेट करेंगे, जितने भी कॉलेज के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, क्या होता है कि हर एक जितने भी कॉलेज है, चाहे वो Lpu हो, चाहे वो चितकारा हो, चाहे वो UPES हो, हर कॉलेज में अलग अलग फेज में एडमिशन होता है। तो फर्स्ट फेज में जो बच्चे अप्लाई करते हैं उनको सबसे ज़्यादा स्कॉलरशिप मिलता है, सेकंड फेज में करेंगे उससे कम स्कॉलरशिप। एडमिशन आप लोगों का अंत में भी होगा, लेकिन वहां पे आप लोगों को सबसे कम स्कॉलरशिप मिलती है, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो Lpu की एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। NIRF ranking मैंने आप लोगों को बताया 66 है। Median salary is 5.5 lakh per annum and the highest salary is 64 lakh per annum. ये मैं आप लोगों को डोमेस्टिक सैलरी की बात बता रहा हूँ, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है वो है हमारा Chandigarh University. एडवर्टीजमेंट इसका आप लोगों ने काफी ज्यादा देखा होगा। ESTD की बात करूं तो वो है हमारा 2012। चंडीगढ़ से ज्यादा नया है, ज्यादा पुराना है हमारा Lpu. Chandigarh slightly new है, लेकिन इसकी भी अगर Placement वगैरह देखेंगे तो दिल खुश हो जाएगा आप लोगों का, क्योंकि काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है कॉलेज, है ना। Median salary is 4.8 lakh per annum, NIRF ranking is 61 and the highest salary is 52.11 lakh per annum. ये मैं डोमेस्टिक की बात कर रहा हूँ। और अगर मैं इंटरनेशनल की बात करूं और ऑफ कैंपस की बात करूं, ये मैंने ऑन कैंपस की बात की 52 लाख, अगर मैं ऑफ कैंपस की बात करूं तो 1.7 CR, 1.7 crore, क्योंकि इस साल आपने देखा है कि अमेजॉन इंडिया ने काफी सारे बच्चों को 1.7 CR का पैकेज दिया है अलग अलग कॉलेजेस से, डबलिन वगैरह में वहां पे उन लोगों की Placement हुई है, लेकिन ये ऑफ कैंपस था इसलिए यहाँ पे मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है वो है Chitkara University. इसकी भी एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक मैं दे दूंगा। इसे भी मैं कहता हूँ कि आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा क्योंकि काफी अच्छी कॉलेज है, इंप्रूवमेंट काफी देखने को मिल रहा है। NIRF ranking की बात करूँ तो 113 है। Median salary is 5 lakh per annum which is very good and highest salary is 40 lakh per annum. और इसकी भी जो है एप्लीकेशन फॉर्म की डेट मेरे ख्याल में वो जल्द ही खत्म हो जाएगी, अगर आप चाहें तो अप्लाई वगैरह वो कर सकते हैं, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है जो कि उत्तराखंड के वादियों में बहुत ही ब्यूटीफुल सा कॉलेज है, जैसे कि UPES है उसी तरीके से ग्राफिक एरा यूनिवर्सिटी भी है। इसकी ESTD की बात करूँ तो वो है हमारा 1993। NIRF ranking की बात करूं तो 75, इसमें भी थोड़ी सी इंप्रूवमेंट हुई है। Median salary is 5 lakh per annum and the highest salary is 55 lakh per annum, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है वो है हमारा Sharda University. अब इसके बारे में काफी सारे बच्चों को पता होगा। अब क्योंकि यार मैं आप लोगों को class 12 के बेसिस पे कॉलेजेस के बारे में बता रहा हूं, तो एक बात ध्यान रखिएगा, कुछ कॉलेजेस ऐसे होते हैं जिसमें आप लोगों को एंट्रेंस एग्जामिनेशन पास करके फिर एडमिशन मिलती है, तो वहां पे जो सबसे क्रीमेस्ट ऑफ क्रीम बच्चे होते हैं वो वहां पे चले जाते हैं, तो उसी हिसाब से वहां की होती है Placement. और अगर आप मैं class 12 के बेसिस पे अगर आप किसी जगह पे एडमिशन ले रहे हो तो वहां पे जो स्लाइटली जो ज़्यादा अच्छे बच्चे हैं वो पहले निकल चुके हैं, तो बाकी सारे बच्चे वो उस कॉलेज में एडमिशन लेंगे, तो उस कॉलेज के हिसाब से जो Placement होती है वो डिसेंट Placement इसको आप कह सकते हैं, ठीक है। तो Sharda University की अगर मैं इंजीनियरिंग ब्रांच की ESTD की बात करूं तो that is 2009, NIRF ranking is 179, median salary is 4 lakh per annum and the highest salary is 54 lakh per annum.
अगला कॉलेज जो हमारा लिस्ट पे आता है वो है हमारा Sathyabama institute of science and technology. इसकी median salary is 4.5 lakh per annum and the highest salary is 27 lakh per annum. अब इसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं यार, जो कि मुझे वेबसाइट पे दिखा वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अगर कहीं पर भी कोई करेक्शन होगा तो वो आप मुझे बता दीजिएगा, उसके कमेंट को पिन कर दिया जाएगा, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है DIT university Uttarakhand. तो उत्तराखंड के 3 कॉलेजेस हो गए यार। ESTD is 1998, NIRF ranking is 195। तो इसकी NIRF ranking थोड़ी सी गिर रही है पिछले 2 सालों में अगर आप देखेंगे तो। Median salary is 4.25 lakh per annum और highest salary is 36.5 lakh per annum, ठीक है। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है बेनेट यूनिवर्सिटी। आप इस कॉलेज को भी अप्लाई कर सकते हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, कॉलेज स्लाइटली न्यू है, क्योंकि अगर आप ESTD की बात करें तो 2016, इसका मतलब 6-7 साल हुए हैं कॉलेज को। लेकिन अगर आप इसके Placement देखेंगे तो Placement लगातार 2-3 सालों में काफ़ी अच्छी Placement इसको देखने को मिली है। अगर आप इसमें जैसे कि मैंने यहाँ पे एवरेज सैलरी लिखा है, सब में मैंने मीडियन सैलरी बताया, इसमें मैं आप लोगों को एवरेज सैलरी बता रहा हूँ क्योंकि मीडियन सैलरी के बारे में यहाँ पे जानकारी मुझे नहीं मिली। तो average salary is 8 to 10 lakh per annum. अब ये वेबसाइट पे लिखा था यार, अब इसमें कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो मुझे वेबसाइट पे दिखा वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो यहाँ पे कॉलेज ऐसी क्लेम करती है कि हर 3 या 4 बच्चों में एक बच्चों को 10 लाख का पैकेज लगता है, which is a very good thing. और हाईएस्ट सैलरी की अगर बात करूँ तो 53 लाख पर एनम है। और NIRF ranking जो है किसी भी कॉलेजेस की, जब तक कॉलेज की 3 या 4 बार Placement नहीं हो जाती है तो कॉलेज सबमिशन डेटा वो नहीं कर सकता है। इसी वजह से अभी यहाँ पे NIRF ranking आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं कोड दे देता हूँ, अगर आप अप्लाई करना चाहो इस कॉलेज के लिए तो वहाँ पे आप लोगों को 250 रुपये का ऑफ मिल जाएगा। तो एप्लीकेशन की फॉर्म की लिंक और कोड मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, वहाँ से जाके आप लोग अप्लाई वगैरह वो कर सकते हैं। लिस्ट में हमारा अगला कॉलेज आता है वो है हमारा Amity University, जो कि नोएडा में है। हालांकि नाम बहुत बड़े हैं, दर्शन थोड़े से छोटे हैं। अगर मैं NIRF ranking की बात करूं तो 31 है। वही अगर आप मीडियन सैलरी की बात कीजिएगा तो that is 3.5 lakh per annum merely. उसके बाद मैं हाईएस्ट सैलरी की बात करूं that is also 30 lakh per annum. हो सकता है कि इस साल थोड़ी बहुत चेंजेस हुई हो जो कि वेबसाइट पर अभी तक रिफ्लेक्ट नहीं किया है। आगे अगर कोई रिफ्लेक्ट होती है तो मैं आप लोगों को चेंजेस करके फिर PDF को आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। अगला कॉलेज जो हमारा आता है वो है हमारा SRM university. ध्यान रहे SRM university में दिल्ली NCR वाले की बात कर रहा हूँ जो कि सोनीपत पे है। वो मैं तमिलनाडु या फिर जो और जगह जो कॉलेजेस है जो मेन कैंपस है उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। इसी वजह से यहाँ पे मैंने NIRF ranking नहीं दिया, अदरवाइज मैं यहाँ पे 34 NIRF ranking लिख सकता था, ठीक है। तो इस कॉलेज में फिलहाल अभी आप लोगों को क्योंकि स्लाइटली थोड़ी सी न्यू है तो यहाँ पे आप लोगों की class 12 के बेसिस पे एडमिशन वो हो सकती है and median salary is 4.55 lakh per annum, ठीक है। अगला कॉलेज जो लिस्ट में हमारा आता है वो है हमारा जैन यूनिवर्सिटी, जो कि हम लोग का बैंगलोर में है। यहाँ पे भी आप लोगों की class 12 के बेसिस पे एडमिशन वो हो जाएगी और NIRF ranking is 157 और median salary is 3.25 lakh per annum, highest salary is 32 lakh per annum, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी कॉलेजेस मैंने बताया यार, है ना, इनमें से कुछ कॉलेजेस ऐसे हो सकते हैं जो कि आप लोगों को लग रहा हो कि भैया इस लिस्ट पे हो, लेकिन हम लोगों को क्योंकि 14-15 कॉलेजेस की ही बात करनी थी यार, तो इसी वजह से कुछ कॉलेज ऐसे हो सकते हैं जो कि मिस हो चुके हों। हज़ारों कॉलेज है यार, है ना। और अगर मैं लिस्ट बनाने के लिए बैठूँ तो इसी तरीके से लिस्ट टॉप 15 की जगह टॉप 25 या टॉप 50 या टॉप 100 भी हो सकता है। तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि अगली वीडियो कौन कौन से लिस्ट के ऊपर चाहते हैं कि भैया आप टॉप प्राइवेट कॉलेज के ऊपर बना दीजिए, top colleges in Delhi NCR बना दीजिए, टॉप कॉलेजेस इन हैदराबाद बना दीजिए। तो आप इस तरीके से जब कमेंट करेंगे और जिस कमेंट पर सबसे ज़्यादा लाइक होगा तो मेरी कोशिश होगी कि उस चीज़ के ऊपर मैं वीडियो बनाऊँ। बाकी रही बात लिंक्स की, इंपॉर्टेंट लिंक्स की, वो सारे ही डिस्क्रिप्शन पर है। और जो इस बच्चों को PDF चाहिए तो PDF की भी लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा ताकि अपने आप माता पिता को भी वो दिखा सके, ठीक है। रही बात फीस वगैरह की यार, तो फीस वगैरह आप वेबसाइट पर जाकर चेक कर लीजिएगा, वो थोड़ी सी चीज़ मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ रहा हूँ। होपफुली ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और best of luck for your next JEE Mains examination और best of luck for your colleges। कुछ बच्चे यहाँ से कॉलेज को सेलेक्ट करके एडमिशन भी लेंगे, तो एप्लीकेशन फॉर्म लोग अप्लाई कर लीजिएगा आप लोग, ताकि बाद में आप लोगों को दिक्कत नहीं है। बस मेरा आप लोगों से ये कहना, हो सकता है कि 1000-2000 खर्च हो जाए 4-5 कॉलेजेस को फिल करने के लिए, बट आप लोगों के एक सेफ साइड में जरूर रहिएगा और एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके जरूर रखिएगा, ठीक है। चलो बाय बाय।